नमास्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार खिर से मारे आचार जागंद रमिस्टाश चैनल पे दोस्तों यदि आप अपनी लाइफ में कुछ नया शीकना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा सबसे बड़ा पाप क्या है अंजाने में ये पाँच पाप करने वाले जीवन भर दरिद्र ही रहते हैं दोस्तों हमारे धर में कुल 18 पुरान है इनमें शीव पुरान एक ऐशा पुरान है जिसमें मनुष जीवन को शुक्मय बनाने के लिए कई शारे मंत्र बताये गए हैं शीव पुरान में माता पारवती और भगवान शीव के संबाद का शार भी बताया गया है शीव पुरान में पाँच ऐसे पापों का वरणन मिलता है जो मनुष अंजाने में करता है और उसका दंड भुगतता है शिव पुरान के अन्शार, मनूस्ट को ऐसे पाप भूल से भी नहीं करने चाहिए इन्हें करने से भगवान स्युग की आपके उपर कभी कृपा नहीं होती और यही बज़े है कि लोग अंजाने में ऐसे पाप कर जाते हैं और शिव जी की कृपा से वंचित रह जाते हैं दोस्तों कलियुग में धर्म का केवल एक चतुर्थांसी सेस बचा है इसलिए मनुस पाप कर्म करता रहता है लेकिन अगर आप भगवान पर आस्था रखकर धर्म के पथपर पूरी निष्टा के साथ चलते हैं तो निराकार इ जियान दे तो आपसे अंजाने में भी कोई पाप नहीं होगा और इश्वर की सहज क्रिपा आपको प्राप्त हो शकती है आप अनेक पुन कर्म करते हैं लेकिन फिर भी आपको उसका उचित फ़ल प्राप्त नहीं होता क्यूंकि आप में अंजाने में कई सारे ऐसे पाप हो ऐसे पाप बताएंगे जो भगवान सिव और माता पर्वती के द्वारा बताए गए हैं कि अनुसार कलियुग में मनुस जाने अंजाने में ही ऐसे पाप करता है और मेरी कृपा को नहीं पाशकता जो भी व्यक्ति इन पापों को नहीं करता उस पर सिव जी की कृपा बरस्ती ह ऐसे व्यक्ति कभी दुखी नहीं रहता इसे जीवन में कभी भी धनकी कमी महसूस नहीं होती और ऐसे व्यक्ति हमेशा निरोगी रहता है तो आईए जान लेते हैं कौन से हैं वो पाप लेकिन दोस्तों उससे पहले आप से रिक्ष्ट करते हैं वीडियो को लाइक कर दीजेग सबसे पहला पाप है मानसिक पाप शिव पुरान के अनुसार कल्यूग में मनुस रोज मानसिक पाप करता है मानसिक पाप वो होता है जब आप मन में दूसरों के प्रति बुरे बिजार लाते हैं जो किसी इस्तरी के बारे में हो या फिर किसी अन्य ब्यक्ति के उन्नत देख या फिर किशी के शंदर को देख कर क्यों ना हो मन में उसके प्रत बुरे बिचार लाता है। किसी को दुख पहुचाने के लिए गलत भाषन का इस्तेमाल करना बड़ा पाप होता है। प्रकित को इश्वरी रूप माना जाता है। अकारण ही प्रकित को नुक्षान पहुचाना पाप माना जाता है। पेड़ पौधों को काटना पश्वों की हत्या करना ये सब शारेरिक पात की स्रेणी में आते हैं। इसके अलाबा पेरों की नीचे छोटे-छोटे जीव जन्तुओं को कुचल देना ये सारे पाप माना गया है। एक महात्मा पूरुष अपने कदम भी रखता है तो धर्ती माता से छमा मांगता है। उसके आचरन से किशी भी प्रानी को कोई कश्ट नहीं होता। चोथा पाप है निंदा करना। करना ये सारे चीज पाप है। साथ ही इन लोगों के संपर्क में आना इन लोगों के सरन देना अत्वा इनके किशी कार में शहायता करना ये सब पाप है। इनके संपर्क में आने से बचना चाहिए तो दोस्तों ये तो थि वो पाँच पाप जो की मनस को जाने-ँजाने में हो जाते हैं और अगर आप जान लेते हैं तो बिल्कुल ना करें इन पापों को इसलिए इसे पाप होने से आपको लिए बस यानि कि बचना भी चाहिए इन पापों को करने से तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही दस्तों अगर आपको वीडियो खास पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए